हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको गाजर और हरी मिर्च का अचार बनाने का एकदम परफेक्ट तरीका बताऊंगा। इस अचार को आप कम से कम डेढ़ से दो साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ख़राब भी नहीं होता है। और ये जो अचार है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आज बनाइए, आज से ही इसको खाना आप शुरू कर सकते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। तो यहाँ पे मैंने एक किलो गाजर और सौ ग्राम हरी मिर्च ली है, जिनको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। और ये जो हरी मिर्च है इसका जो डंठल है इसको आपने तोड़ लेना है। अचार में ना डंठल का यूज़ नहीं करना है, डंठल से अचार जो है जल्दी ख़राब हो जाता है। इसके बाद आपने ना मिर्चों को एक बार अच्छी तरह से साफ भी कर लेना है, इनमें पानी नहीं रहना चाहिए। इसके बाद आपने मिर्ची में कट लगाने हैं, मिर्ची के एक के दो पीसेस कर दीजिए। अब कई बार हरी मिर्च ना ज़्यादा ही तीखी होती है, अगर आपकी मिर्च ज़्यादा तीखी हो तो इसमें जो बीज होते हैं ना, थोड़े बहुत बीज वो आपने निकाल लेने हैं। देखिए इस तरह से। अब आपने यहाँ पे गाजर जो ली है इसको छील लेना है, इसका छिलका अच्छी तरह से उतार दीजिए। देखिए इस तरह से सारी गाजर पील कर लेनी है। अब आपने गाजर को ना छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। आगे और पीछे जो डंठल होता है इसको आप हटा दीजिए। ये देखिए इस तरह से ना इसके दो या तीन पीसेस कर लीजिए। अब ये जो गाजर है बीच में इसका वाइट पार्ट दिख रहा है ना, इसको आपने निकाल देना है, इसका यूज़ नहीं करना है। ये खाने में फीका होता है और हार्ड भी होता है। तो ये देखिए इस तरह से इसको निकाल दीजिए। अगर आपके पास पूरी पकी हुई गाजर है, अंदर से लाल है, तो उसको आप पूरा यूज़ आप कर सकते हैं अचार बनाने के लिए। तो ये देखिए इस तरह से आपने गाजर के पतले पतले पीसेस कर देने हैं। जितने पतले पीसेस करेंगे आपका अचार उतनी ही जल्दी खाने के लिए तैयार हो जाएगा। और ये जो डंठल है इनको आप हटा दीजिए। अब यहाँ पे आपने गाजर और मिर्च को ना धूप में रख देना है। चार से पाँच घंटे की धूप लगवानी है, इसको सुखा लेना है। तब तक अचारी मसाला बना लेते हैं। तीन छोटे चम्मच मैंने सौंफ ली है, मोटी या बारीक सौंफ किसी का भी यूज़ आप कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच आपने mustard seed लेने हैं सरसों के बीज, और एक बड़ा चम्मच आपने यहाँ पे राई दाल लेनी है। राई दाल ना हो आप पीले वाली राइस में डाल सकते हैं, जो पीले वाली सरसों होती है। और इसके साथ में आपने kalonji का यूज़ करना है, तो आधा छोटा चम्मच आपने इसमें kalonji ऐड करनी है, बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है इससे। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें मेथी दाना ऐड करना है। मेथी दाना का यूज़ कम कीजिएगा, नहीं तो अचार को कड़वा कर देता है। और एक छोटा चम्मच आपने इसमें अजवाइन ऐड करनी है। डाइजेशन के लिए सारे ही मसाले बहुत ही बढ़िया होते हैं, इन्हीं मसालों का यूज़ किया जाता है अचार में। सबसे पहले मैंने कढ़ाई ली है, इसमें सौंफ ऐड कर दी है, साथ में मेथी दाना भी डाल देते हैं और इसके साथ में आपने सरसों के बीज भी ऐड कर देने हैं। जो आपने अजवाइन ली है वो भी साथ में डाल दीजिए। तो इन मसालों को आपने ड्राई रोस्ट करना है, इससे इनका जो फ्लेवर है वो एक्टिवेट हो जाता है और इनको आप जब ग्राइंड करते हैं अच्छी तरह से दरदरे ग्राइंड भी हो जाते हैं। तो मीडियम टू लो फ्लेम में आप इनको अच्छी तरह से ना ड्राई रोस्ट कर लीजिए। देखिए कलर चेंज हो चुका है, इनको आपने प्लेट में निकाल लेना है, ठंडा कर लेना है। ये जो राई दाल है और kalonji, इनको आपने ना इकट्ठा ही ड्राई रोस्ट करना है। वो क्यों? क्योंकि इनको ना ग्राइंड नहीं किया जाता है। अगर आप इनको पीस के डालते हैं आपका अचार है वो कड़वा हो जाता है खाने में। तो इनको ना साबुत ही डाला जाता है, इनको भी हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लीजिए। फिर आपने थोड़ा सा करी पत्ता लेना है, इसको अच्छी तरह से धो लेना है। करी पत्ता क्यों डाल रहे हैं? करी पत्ता में आयरन कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, तो अचार में आप करी पत्ता जरूर डालिएगा, काफ़ी हेल्दी अचार बन के आपका तैयार होगा। करी पत्ता को ड्राई रोस्ट कर लीजिए। एक छोटा चम्मच इसके साथ में आपने साबुत जीरा ऐड करना है और जीरे को भी करी पत्ता के साथ ड्राई रोस्ट कर लीजिए। तो अचार को हम सिर्फ सब्जियों का टेस्ट बनाने के लिए ही नहीं खाते हैं, अचार हमारे डाइजेशन के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, तो अचार को खाया जाता है। कि देखिए सारे मसालों को मैंने अलग अलग रखा है और इसके बाद हम इनको ग्राइंड करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ना करी पत्ता और जीरा को ग्राइंड कर लीजिए, दरदरा सा ग्राइंड करना है। कि देखिए इस तरह से इसका ना दरदरा पाउडर बना लीजिए। इसका सौंफ, mustard seed और जो मेथी रखी थी उसको भी आपने दरदरा सा ग्राइंड करना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है। ये देखिए इस तरह से। अब थोड़े से पाउडर वाले मसाले भी इसमें यूज़ किए जाते हैं। एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच आपने नमक लेना है। और इसके बाद एक बाउल लीजिए, इसमें सारे मसाले आपने मिक्स करने हैं। तो ये देखिए पिसे हुए मसाले डाल दिए हैं, जो पाउडर बदले मसाले थे वो भी डाल दिए हैं और राई और kalonji मैंने इसमें ऐड कर दी है। फिर आपने इसमें नमक ऐड करना है। तो ये देखिए नमक का यूज़ अचार में थोड़ा सा ज़्यादा किया जाता है और इसका सारे मसालों को आपने ना एक बार मिक्स कर लेना है। तो ये अचारी मसाला बन गया। इसको आप ना स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी आपने फ्रेश अचार भी बनाना हो इसका यूज़ कीजिए। नमक थोड़ा सा कम लग रहा था तो तीन चम्मच मैंने टोटल यहाँ पे नमक के ऐड कर दिए हैं। तो इसी मसाले का यूज़ करेंगे और टेस्ट देखा कितना ज़बरदस्त आएगा। एक कप आपने सरसों का तेल लेना है। सरसों के तेल में अचार को बनाया जाता है, अच्छा फ्लेवर इससे ही आता है। और ये देखिए हमारी जो सब्जियां यहाँ पे ना चार से पाँच घंटे में सूख चुकी हैं, इनका जो मॉइस्चर है ख़त्म हो चुका है। इसके बाद आपने जो ऑयल है इसको गर्म करना है। तो ऑयल को मैंने कढ़ाई में डाल दिया है, गैस की फ्लेम चालू कर देते हैं। जैसे आपको लगता है ऑयल हल्का सा धुआं छोड़ना शुरू कर दे यहाँ पे। इसके बाद आपने इसमें से थोड़ा सा ऑयल जो है उसको निकाल लेना है। इसका यूज़ आप ना लास्ट में जब आपका अचार बनके तैयार हो जाता है ठंडा करके डालिएगा, आपका अचार काफ़ी दिन तक चलेगा यहाँ पे। फिर आपने इसमें ना मोटा मोटा कटा हुआ लहसुन ऐड करना है, थोड़ा सा अदरक ऐड कीजिए। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं स्किप कर सकते हैं, सिर्फ अदरक का ही यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। अदरक और लहसुन को आपने तब तक पकाना है जब तक इनका मॉइस्चर खत्म ना हो जाए। तो ये देखिए लहसुन का कलर जो है थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो चुका है। गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है। थोड़ा सा ऑयल को ठंडा होने देना है। फिर आपने इसमें ना गाजर ऐड कर देनी है और इसके साथ में हरी मिर्च ऐड कर दी है। मिर्ची को मैंने थोड़ा सा ज़्यादा तो सुखाया है, मिर्ची से अचार जल्दी ख़राब हो जाता है। अगर आप मिर्ची को अच्छे से सुखा के डालेंगे आपका अचार काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं होगा। चार चम्मच भर के मैंने इसमें अचारी मसाला ऐड कर दिया है और गैस की फ्लेम चालू नहीं है, गैस मैंने बंद रखी है। और ठंडे तेल में आपने मसालों को मिक्स करना है। थोड़ा सा मसाला कम लग रहा है तो इसमें और मसाला ऐड कर दीजिए। तो तीन चम्मच मैंने देखिए और ऐड कर दिए हैं। अभी जो मसाले ना अचारी मसाले, ये हमारी सेहत के लिए नुकसान नहीं करते हैं, फ़ायदा ही होता है। क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं कि यार बहुत सारे मसाले डाल दिए, तो आप मसाला ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे अचार में। एक बड़ा चम्मच आपने इसमें विनेगर ऐड करना है या नींबू का रस डाल सकते हैं। इससे अचार काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं होता है और ये अचार को गलाने में भी हेल्प करता है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे अच्छी तरह से हमने सारे ingredients को मिक्स कर लिया है। अचार हमारा तैयार हो चुका है। अब आपने इसको स्टोर कैसे करना है खा के देख लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आएगा। कोई भी आपने एयर टाइट कंटेनर लेना है और इसको अच्छी तरह से धो के ना सुखा लेना है पहले।
अब इसमें आपने ना स्मोक देना है, तो एक कोयला लीजिए, कोयला ना हो तो कोई भी आप स्टिक लीजिए, उसको जला लीजिए, उसका कोयला बन जाता है। फिर आपने इसके ऊपर ना थोड़ी सी हींग डालनी है, जैसे कोयला अच्छे से जल जाएगा। हींग का आपने ना जार को स्मोक देना है 30 से 40 सेकंड तक। इसी तरह से जार को कोयले के ऊपर छोड़ दीजिए, इसमें अच्छे से धुआं भर जाएगा। इसके बाद जार को आपने उठा लेना है और इसके बाद आपने इसमें ना अचार भर देना है। अचार को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब ज़्यादातर हमारा जो अचार है वो जल्दी क्यों ख़राब हो जाता है, एक तो हम लोग क्या करते हैं ना, इसमें गीला चम्मच यूज़ कर देते हैं, हाथ से निकालना शुरू कर देते हैं। तो जब भी आप अचार निकालें जार से तो इसमें आपने ना गीला चम्मच नहीं लगाना है। और देखिए थोड़ा सा मैंने ऑयल बचा के रखा था, ये मैंने ऊपर से डाल दिया है। अचार में यहाँ पे ऑयल ज़्यादा डालेंगे तो आपका जो अचार है ना सालों साल तक ख़राब नहीं होता है। तो ये आपका अचार तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.